इमली का एक बड़ा वृक्ष 25 से 30 फीट जमीन से ऊपर युवक की लटकी हुई लाश, उस लाश का रहस्य पुलिस माथापच्ची कर रही है। आत्महत्या है या हत्या कर लाश को टांग दिया गया है। जी हाँ, यह वाकया ताज़ा तरीन घटना है, 30 मई की घटना है। मधुबनी जिला के भैरव स्थान थाना क्षेत्र के काको पंचायत में बघार में कच्ची सड़क चौराहे पर खड़े इमली के बड़े विशाल पेड़ से युवक की लाश मिली। तेईस वर्ष के लगभग की युवक थी। यह स्थल सिजौल और चोपता गांव की सीमा पर स्थित है, जहां गनपुरा तेतर वृक्ष के नाम से मशहूर पेड़ पर युवक की लाश लटकी हुई थी। मंगलवार को सुबह लगभग 9 से 10 बजे कुछ बच्चों ने लाश को देखी और हल्ला करना शुरू किया। सूचना पर दोपहर तक पुलिस पहुंची। लाश को काफ़ी जद्दोजहद के बाद उतारा गया। पंचनामा बनाते हुए पोस्टमार्टम के लिए मधुबनी भेजा है। कहानी इतनी सी है, मगर हत्या कर लाश को लटकाई गई अथवा आत्महत्या के इरादे से वह युवक खुद ही उतना ऊंचा चढ़कर फंदा से लटक गया, यह एक यक्ष प्रश्न बना हुआ है पुलिस के लिए भी, आम लोगों के लिए भी। दोनों बिंदुओं पर पुलिस जांच कर रही है। फिलहाल एसएचओ रूपक कुमार अंबुज ने बताया कि अभी कुछ कहना जल्दबाजी होगा। प्रथम दृष्टया लगता है कि आत्महत्या हो सकता है किया हो। पोस्टमार्टम रिपोर्ट और परिजनों के आवेदन का इंतजार है। मृतक की पहचान चोपता गांव निवासी बिरजू राम के पुत्र तेईस वर्षीय मिथिलेश राम के रूप में हुई है। युवक चेन्नई में रहकर मजदूरी करता था, अविवाहित था, गांव आया हुआ था। रात में एक शादी में भाग लेने गया था। टोले में ही शादी हो रही थी। कुछ लोगों ने उस युवक को रात ढाई से तीन बजे तक शादी समारोह में शामिल होते हुए देखा। शादी में नाच गाना भी कर रहा था, लेकिन रात में वह ढाई तीन बजे के बाद कुछ लोगों ने बताया कि किसी बात को लेकर उन्होंने अपना मोबाइल तोड़ दिया था। मंगलवार को अचानक उसकी लाश गांव से लगभग दो किलोमीटर दूर कच्ची सड़क चौराहे पर स्थित इमली पेड़ में काफी ऊपर लटकी हुई मिलती है। युवक का लोअर, जो पैंट होता है, जो पहने हुआ था, उसी के एक भाग को गले में फंदा बनाकर लटकाया गया था और दूसरे भाग को डंठल में बांधकर टांग दिया गया था। ठोड़ी के निकट लोअर का गांठ बना हुआ दिख रहा था। लगता था गर्दन की हड्डी टूटने से उसकी मौत हुई होगी। जीभ बाहर नहीं निकली थी, आंखें भी बाहर नहीं थी, जो प्रायः आत्महत्या में दिखती है। यह सभी हत्या कर लाश लटकाने की ओर इशारा करती थी, मगर जमीन से लगभग 25 से तीस, तीस फीट ऊपर पेड़ पर लाश को कैसे टांगा गया, यह भी एक प्रश्न है। मृतक के पिता बिरजू राम फिलहाल पोस्टमार्टम कराने गए हुए हैं। मृतक के घर के सभी लोग गमगीन हैं। मृतक युवक अविवाहित था ही, बुधवार को ही उसके चेन्नई जाने का प्रोग्राम था। वह शादी में समारोह में भाग लेने के लिए आया हुआ था। बड़े वो भाई बहनों में तीसरे नंबर पर था। बड़े भाई का नाम मुकेश कुमार है, उससे छोटे का नाम कमलेश राम और एक बड़ी बहन है जिसकी शादी हो गई है। घर के बगल में ही शादी समारोह था, जहां वह शादी में भाग लेने के लिए गांव आया हुआ था। रात में शादी तो हो गई, सुबह लाश मिलते ही टोले मोहल्ले में गमगीन सा माहौल छा गया है। किसी को सहज विश्वास नहीं हो रहा है कि यह लड़का जो बाहर रहकर नौकरी करता था, किसी से उसकी दुश्मनी नहीं थी, किसी से कोई अदावत नहीं थी, आखिरकार उसको किस परिस्थिति में किसी ने मारा या उसने आत्महत्या की, तो क्या ठोस कारण हो सकता है जो उसने आत्महत्या की। अगल बगल के लोग कुछ भी बताने से फिलहाल असमर्थ हैं, लेकिन मृतक के परिजनों का पुख्ता दावा है कि मिथिलेश किसी भी स्थिति में आत्महत्या नहीं कर सकता है। शादी में घर आया हुआ था, एक दिन के बाद ही उसे चेन्नई जाना था, उसका बैग पैक हो रहा था। फिलहाल मौत के कारणों की तलाश कर रही है पुलिस। पुलिस के पास मृतक का मोबाइल एक आधार है। सीडीआर निकालने और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कुछ खुलासा करे तो कुछ सामने आएगी तथ्य। फिलहाल गांव में तरह तरह की चर्चाएं थमने का नाम नहीं ले रही है। आखिरकार यह रहस्य अब भी बना हुआ है कि इमली के उस बड़े पेड़ पर लाश को मार के टांगा गया या फिर उस बड़े वृक्ष पर युवक खुद चढ़कर आत्महत्या की। इस रहस्य से जल्द ही पर्दा उठेगा। नमस्कार, आप देखते रहें बिहार 24 सच से सामना। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कुछ भी कहना हो कमेंट बॉक्स में जरूर कहें।